हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें study I Q I S Hindi.
नमस्कार, क्विक न्यूज कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मनीष श्रीवास्तव और हम बात करेंगे Andaman और निकोबार में होगी G20 की बैठक। G20 की बहुप्रतीक्षित बैठकों में से एक G20 अध्यक्षता बैठक 26 नवंबर को Andaman और निकोबार द्वीप समूह में आयोजित की जाएगी। ये Andaman और निकोबार द्वीप समूह के Swaraj Dweep में आयोजित की जाएगी। इसकी लोकप्रियता और मंत्रमुग्ध करने वाली प्राकृतिक सुंदरता को देखते हुए नई दिल्ली में G20 सचिवालय ने अपनी एक बैठक Swaraj Dweep में आयोजित करने का फैसला किया है। आपको बता दें, ये भारत में सबसे बड़ा बहुपक्षीय इवेंट है और इसका उद्देश्य एक त्रुटिहीन और विशिष्ट भारतीय G20 की मेजबानी करना है। इस कार्यक्रम की मेजबानी Swaraj Dweep में G20 के भारतीय समन्वयक हर्षवर्धन श्रृंखला द्वारा की जाएगी। इस दो दिवसीय कार्यक्रम में करीब 40 लोग शामिल होंगे। इनमें G20 देशों के मिशन प्रमुख, विश्व बैंक, एडीबी, आईएमएफ और यूएन जैसी अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रतिनिधि शामिल हैं। आपको बता दें, भारत 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक G20 की अध्यक्षता संभालेगा। G20 की अध्यक्षता संभालने के बाद देश भर में 200 से अधिक बैठकें आयोजित की जाएगी। ये बैठक इनमें से एक है। इन कार्यक्रमों और सेमिनारों के लिए पूरे भारत में छप्पन स्थानों को चुना गया है। इनमें से प्रत्येक बैठकों में 40 देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रतिनिधि भाग लेंगे। अगर G20 की बात करें तो ये 19 देशों और यूरोपीय संघ से मिलकर बना एक अंतर सरकारी मंच है। ये वैश्विक अर्थव्यवस्था से संबंधित प्रमुख मुद्दों जैसे अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय स्थिरता, जलवायु परिवर्तन और सतत विकास को संबोधित करने के लिए काम करता है। इसकी स्थापना वर्ष 1999 में की गई थी और इसमें वैश्विक जीडीपी का लगभग पिचासी प्रतिशत और लगभग पंचानवे प्रतिशत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार शामिल है। 2022 में G20 की अध्यक्षता इंडोनेशिया द्वारा की गई थी।